ठीक है जी, तो आज हम बात करेंगे ट्रिग्नोमेट्री रेशियो और ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन की। प्रीवियस क्लास में भी आप ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज के बारे में पढ़कर आए हैं। ठीक है, आपने राइट एंगल ट्राइंगल में जो साइड्स होती हैं उनकी रेशियो के बारे में पढ़ा था। यहाँ पे एक राइट एंगल ट्राइंगल है और ये एक्यूट एंगल है थीटा, तो इसके लिए आपने रेशियो ली थी। जैसे ये ए परपेंडिकुलर पी से डिनोट करते हैं, ये हाइपोटेनस एच से और ये बेस। तो आप पढ़ चुके हो कि अगर ये एंगल थीटा एक्यूट एंगल है तो साइन थीटा क्या है, this is the ratio between perpendicular and hypotenuse, P upon H। अगर कॉस थीटा हम लेते हैं रेशियो, तो कॉस थीटा जो रेशियो है वो है बेस अपॉन, और सिमिलरली tan theta जो है वो है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। और इनके आप रेसिप्रोकल ले लो तो ये बन जाता है cosecant theta h upon P, ये है secant theta h upon B, और ये है कॉट थीटा बी अपॉन। और आपने इसको शॉर्ट फार्मूले में भी याद किया था, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। तो ये रेशो आप पढ़ चुके हो फॉर एक्यूट एंगल, इनको हम बोलते हैं ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज। अब हम यहाँ पे 11th class में पढ़ेंगे कि इन रेशियोज को पढ़ेंगे, पर पढ़ेंगे हम सभी एंगल्स के लिए। जहाँ हम एक्यूट एंगल की बात कर रहे हैं, अब हम सभी एंगल्स के लिए ट्रिग्नोमेट्री के रेशियोज के बारे में पढ़ेंगे और इन रेडियन फॉर्म। यहाँ पे हम सिर्फ 90 डिग्री 180 डिग्री ऐसे करके आपने किया था एंगल जो डिग्री में लिया था, लेकिन अब यहाँ पे हम रेडियन को भी कंसिडर करेंगे। ये कुछ मैंने तीन आइडेंटिटीज लिखी हैं, ये भी आप पढ़ के आए हो कि sine square x plus cos square x equal to 1। X यहाँ पे एंगल है, यहाँ थीटा लिया मैंने, यहाँ एक्स ले लिया हुआ, इसमें कोई फर्क नहीं है। और 1 plus tan square x is equal to secant square x, और 1 plus cot square x is equal to cosecant square x। एक आप एंगल्स के बारे में पढ़ चुके हैं, ये जो स्टैंडर्ड एंगल है इनकी वैल्यू भी आपको आती है, और उसका उसे हम कैसे फाइंड करते थे कि आप क्या करते थे, 0 लेते थे, 1 लेते थे, 2 3 4, फिर आप क्या करते थे सबको 4 से डिवाइड कर देते थे, फिर आप क्या करते थे रूट लेते थे। अब जो आंसर आएगा वो हमारे पास साइन के एंगल्स की वैल्यू आती थी। जैसे 0.4 that is बेटा 0, 1/4 का रूट 1/2, इसे 1/√2, ये √3/2, और ये, और cos x में क्या होता था कि इसको रिवर्स में लिख देते थे, ये 0, ये 1/2, ये 1/√2, ये √3/2 और ये 1। tan x sign बटा cos होता था, 0/1 that is 0, और ये आएगा 1/√3 और ये 1 और ये √3 और ये not defined that is infinity भी आप लिखते थे। ये आप पढ़ चुके हो। हमने प्रीवियस चैप्टर में किया था pi radian is equal to 180 degree, एक रिलेशन की बात की थी कि पाई रेडियन जो 180 डिग्री के इक्वल होता है। हम इन एंगल्स को रेडियन में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो 0 का 0 और 30 पाई बाई आपके 6 आ जाएगा, ये पाई बाई 4 आ जाएगा, ये पाई बाई 3 आ जाएगा और ये पाई बाई, आप चाहे तो इन फार्मूलों को यूज़ करके, मतलब इस रिलेशन को यूज़ करके यहाँ से आप इनके रेडियन फॉर्म निकाल सकते हैं एंगल की। यहाँ तक ठीक है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पे अब क्वाड्रेंट की। किसकी कर रहे हैं? क्वाड्रेंट। क्वाड्रेंट क्या चीज़ है कि ये एक प्लेन है, ध्यान से देखना आपने। तो प्लेन को मैंने डिवाइड कर दिया 4 पार्ट में, और मैं अगर इसे यहाँ पे एक ऐसे मिलाऊं तो ये क्या बन जाता है, एक सर्कल। तो सर्कल का, अगर सर्कल का पूरा एंगल हम मेजर करें तो कितना आता है? इसका मतलब ये 4 पार्ट हैं, तो हर एक पार्ट जो है उसकी विड्थ कितनी है, 90 डिग्री। ठीक है, तो ये 4 क्वाड्रेंट आ गई। अब मैं एक एंगल ले रहा हूं इस क्वाड्रेंट में, मैं सपोज कर रहा हूं कि ये जो एंगल मैंने लिया ये 45 डिग्री है। तो 45 डिग्री एंगल जो है वो आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में आया। This is first quadrant, this is second, this is third and this is fourth quadrant. हर एक की विड्थ जो है वो 90 90 डिग्री है। जब मैं 45 डिग्री एक एंगल ले रहा हूँ, थीटा मैं यहाँ पे लेता हूँ 45 डिग्री, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ रहा है। तो इस एंगल, ये जो फर्स्ट क्वाड्रेंट है, इसमें जो एंगल की वेरिएशन है वो 0 से लेकर कहाँ तक है, 90 तक। तो मैं यहाँ पे इसकी वेरिएशन लेता हूँ, अगर मैं थीटे को यहाँ x से रिप्लेस कर देता हूँ तो मेरे पास इस क्वाड्रेंट में जो x जो वेरी करेगा वो 0 से लेकर 90 डिग्री तक वेरी करेगा। अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में मैं एक एंगल ले लेता हूँ x is equal to 120 degree, और ये एंगल कहाँ जाएगा, ये देखिए ये है, और यहाँ से स्टार्ट होगा, 0 यहाँ से स्टार्ट होगा, तो 120 डिग्री ये एंगल है। तो आपका जो एंगल है 120 डिग्री वो कौन सी क्वाड्रेंट में चला गया, सेकंड में चला गया। तो सेकंड में जो क्वाड्रेंट है, सेकंड क्वाड्रेंट, उसमें जो एंगल है वो किस एंगल से लेकर किस एंगल तक वेरी करेगा। यहां से स्टार्ट होगा, मैं यहां से नहीं स्टार्ट कर रहा, मैंने कहा कि सेकंड क्वाड्रेंट में जो एंगल की वेरिएशन है वो कहां से शुरू और कहां तक है, 90 से लेकर 180 डिग्री तक सेकंड में, ठीक है। थर्ड क्वाड्रेंट में अगर आ जाता है कोई एंगल, सपोज करो मैं एंगल ले लेता हूं 240 डिग्री, तो 240 डिग्री जो आपका एंगल है यहां से स्टार्ट होगा, ये 240 डिग्री एंगल है, और ये कौन सी क्वाड्रेंट में है, थर्ड क्वाड्रेंट में जो एंगल है, अगर मैं एंगल x लेता हूं तो इसकी वेरिएशन कहां से स्टार्ट होगी, सिर्फ थर्ड की बात करूंगा मैं, यहां से जीरो से स्टार्ट नहीं कर रहा हूं, 180 से लेकर, मतलब इस क्वाड्रेंट में जो एंगल की वेरिएशन है वो 180 से लेकर 270 डिग्री तक है, मतलब ये 270 डिग्री है यहाँ पे। फोर्थ में अगर बात करता हूँ तो अगर यहाँ पे कोई एंगल आता है, मान लो x जो 300 डिग्री है, तो यहाँ से स्टार्ट होगा बेटा, ऐसे करके आएगा। और अगर मैं सिर्फ इसी वेरिएशन की बात करूँ, सिर्फ फोर्थ क्वाड्रेंट की, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में जो एंगल है वो बेटा 270 डिग्री से लेकर 360 डिग्री के बीच में वेरिएशन होगी उसकी। विड्थ सबकी बराबर है 90-90 डिग्री, ठीक है। एक और चीज में कि अगर सपोज करो यहाँ पे एंगल x है बेटा, तो इसका जो ऑपोजिट एंगल अगर हम लें डाउनवर्ड नेगेटिव, हमने शुरू में एक एंगल की बात की थी ऐसे करके, मैंने कहा कि एंगल क्या है, this is the measurement of rotation of a ray, तो हमने ऐसे लिया था। तो अगर ये थीटा है, ये एक्स है, और इसी को मैं इतना ही नीचे ले जाता हूं, ये O A B, ये ओ ए बी नीचे की तरफ, तो ये क्या आएगा, और ये ठीक इसका क्या है, ऑपोजिट है। और ये माइनस एक्स जो है वो कौन सी क्वाड्रेंट में पहुंच गया, फोर्थ में, और एक्स कौन सी क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट में। तो जब भी आपको एंगल के साथ माइनस लगा तो हम कहेंगे कि वो जो एंगल है वो फोर्थ क्वाड्रेंट में है। तो आपको क्वाड्रेंट के बारे में पता चल गया और इनमें जो एंगल की वेरिएशन है इन ईच क्वाड्रेंट वो आपको समझ आ गया। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि ये जो टी रेशो है, 6 टी रेशो है, इनमें इन चार क्वाड्रेंट में साइन का कैसे, क्या साइन रहेगा, कौन सी क्वाड्रेंट में पॉजिटिव, कौन सी क्वाड्रेंट में नेगेटिव। ठीक है, चलिए फिर आगे चलते हैं। देखिए अभी तक हम ये कर चुके हैं, पीछे हमने ये किया कि इसकी वेरिएशन, इसकी वेरिएशन, इसकी वेरिएशन क्या है। मैंने थीटा लिखा, सब में एक्स ले लेते हैं क्योंकि यहाँ पे हम जो यूज़ कर रहे हैं ना एंगल, वो एक्स यूज़ कर रहे हैं, तो फिर एक ही एंगल रखते हैं हम एक्स। तो इसे अगर हम चेंज करना चाहें रेडियन में तो मैं इसे लिख सकता हूँ 0 to pi by 2, और इसे लिख सकता हूँ पाई बाई 2 से लेकर पाई, और इसे लिख सकता हूँ पाई से लेकर 3 पाई बाई 2, और इसे लिखा जा सकता है 3 पाई बाई 2 से लेकर 2 पाई। तो हम बात कर रहे हैं साइन कि जो हमारे पास 6 टी रेशियोज हैं, sine x, cos x, tan x, cosecant x, secant x और कोट एक्स। इन चार क्वाड्रेंट में इनका क्या क्या साइन है। देखो जो फर्स्ट क्वाड्रेंट है उसमें सारे जो रेशियोज हैं वो आपकी पॉजिटिव आएंगी। 6 के 6 टी रेशियो अगर यहाँ पे, जैसे पॉजिटिव का मीनिंग क्या है, आप साइन 70 की वैल्यू ले लो, कॉस 60 की वैल्यू ले लो, tan 45 की वैल्यू ले लो, कोट 30 की वैल्यू ले लो, कोसेकेंट 10 की वैल्यू ले लो। एंगल अगर इसी क्वाड्रेंट में रहता है तो वो जो वैल्यू आएगी, जैसे साइन 30 है, वो वैल्यू आपको पॉजिटिव मिलेगी। क्या मिलेगी? पॉजिटिव मिलेगी। सेकंड क्वाड्रेंट में साइन एक्स और इसका रेसिप्रोकल कोसेकेंट एक्स, ये बेटा पॉजिटिव मिलेगा। बाकी चार कॉस, सीकेंट, टैन और टेंजेंट ये नेगेटिव मिलेगी। कैसे? मैं ले लेता हूं tan 120 degree, तो tan 120 degree की जो वैल्यू है वो हमें निकालनी है। अभी आपको इसे सॉल्व करना नहीं आता कि इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, ये हमारे नेक्स्ट जो वीडियो आएंगे वहाँ भी आपको बताऊंगा कि इसकी वैल्यू जो है वो कैसे निकाली जाती है। फिलहाल आप इतना याद रखें कि जब हम 120 की बात करते हैं, 120 इस क्वाड्रेंट में आ गया, तो tan 20 की जो भी वैल्यू आएगी उसके साथ क्या लगा होगा, माइनस लगा होगा, ठीक है। सिमिलरली बाकी भी ऐसे होगा। जो थर्ड क्वाड्रेंट है इसमें tan x बेटा और cot x ये दोनों पॉजिटिव, बाकी चार नेगेटिव। यहाँ पे cos x और secant x ये पॉजिटिव और बाकी चार नेगेटिव। साथ में यहाँ पे माइनस x जो है, अगर किसी एंगल के साथ माइनस लग जाता है तो वो फोर्थ क्वाड्रेंट में कंसीडर होगा। साइन का पता चल गया। नेक्स्ट एक और हमारे पास रिजल्ट है, यहाँ देखिए ये कोई पॉइंट है P, ठीक है, ये क्वाड्रेंट है हमारे पास। तो let us suppose करो ये जो P है ये एक एंगल बना रहा है 30 डिग्री, ठीक है। तो मैं इसे मान लेता हूँ कि साइन 30 की वैल्यू यहाँ पे, इसका मैं साइन 30 निकाल लेता हूँ, कितना आ गया जी, 1/2 होता है साइन 30, आपको पता है अपने पीछे वहाँ से लिखा था। अब मैं क्या कर रहा हूँ, ध्यान से देखना, मैं इसको मूव कर रहा हूँ। अब मूव करने के बाद मैं इसे वापस यहीं पे ले जा रहा हूँ। तो इसने जो एक पूरा एक चक्कर लगाया, इस चक्कर लगाने पे इसने कितना एंगल बनाया, 360। और पहले कितना था ये, पहले 30 था, फिर आपने एक चक्कर लगाया, फिर यही पहुंचा दिया इसे, मतलब इस लाइन को फिर आपने यही पहुंचा दिया, तो आपने 360 इसमें ऐड कर दिया एंगल। अब इस एंगल के ऊपर साइन की वैल्यू सेम वही आएगी जो आपने 30 पे ली थी। सिमिलरली आप कॉस ले लें, आप कॉस की वैल्यू निकालो, देखो सेम आई कि नहीं आई, क्योंकि जब आपकी लोकेशन वही आ गई, पोजीशन वही आ गई, तो वैल्यू थोड़ी चेंज होगी। आपने यहाँ से इसको घुमाया फिर यहीं पहुँचा दिया, तो यहाँ पे ये देखा जाए अगर हम फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात करें तो ये फिर कितना एंगल बना रहा है, 30 बना रहा है, और उसी पोजीशन में पहुंच गया, तो उसी पोजीशन पे पहुंचने पर इसकी वैल्यू वही रही। तो इसका मतलब इसका कोई मीनिंग नहीं रह गया इससे।
आप ये P है, ये एक बार घुमाया, एक बार और घुमा दो, फिर वापस ये पहुंच जाओ, फिर आप P को वहीं लेके आए, P dash ले लेते हैं, फिर P dash को उसी पोजीशन में ले आए, एंगल आपका 30 था यहीं पे, उसी पोजीशन पे आया। तो जो वैल्यू इस पोजीशन में सपोज करो cos 30 की है, दो बार घूमने के बाद फिर यहाँ पहुँचने फिर इसकी वैल्यू जो है वही रहेगी, क्योंकि पोजीशन वही है, एंगल फिर वही आ रहा है एक्स एक्सिस के साथ। तो मेरे पास साइन 30 की वैल्यू √3/2 भी आएगी। और अगर यहाँ पे दो बार घुमा है तो 360 360 720, 720 जमा 30 750, तब भी इसकी वैल्यू जो है यही रहेगी। तो हमारे पास रिजल्ट आया कि ये जो 6 टी रेशियोज हैं आफ्टर 2 पाई, अगर मैं रेडियन में बोलूँ तो 2 पाई, अगर मैं डिग्री में बोलता तो 360, after every 360 the value is repeated. Repeat हो रही है ना वैल्यू, हर एक 360 के बाद इसकी वैल्यू रिपीट हो रही है, 360 के बाद रिपीट हो रही है। तो मैं जनरली लिख सकता हूं कि 2n pi plus x पर इसकी वैल्यू सेम रह रही है, या हम कह रहे हैं रिपीट हो रही है। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे करूँ sine 2n pi plus x, तो इसका आंसर क्या आएगा, एंगल यही रहेगा, ये आपने जितने मर्जी चेंज करते जाओ। ठीक है, और एक करेक्शन थोड़ी सी और है कि अगर tan की बात करें तो tan जो है यहाँ पे भी पॉजिटिव होता है, तो tan के मामले में tan pi plus x या कोट पाई प्लस एक्स, इसकी वैल्यू फिर यही रहेगी। ठीक है, tan और कोट जो पाई इंटरवल के बाद भी उनकी वैल्यू रिपीट होगी और 2 पाई के इंटरवल के बाद भी चेंज होगी। तो 2 पाई 2n पाई का मतलब 2 पाई 4 पाई 6 पाई 8 पाई 10 पाई आप ऐड करते जाएं, वैल्यू आपकी वही रहेगी जो आपकी शुरू में थी। ठीक है, तो चलिए इसके बेस के ऊपर हम अब क्वेश्चन कर लेते हैं। दो क्वेश्चन करवाऊंगा आपको, एक हम इस बेस पे कर लेते हैं, एक इसके बेस पे करते हैं। This is your question number second, sine x equal to 3/5 और x lies in second quadrant. आपने जो बाकी 5 टी रेशियोज हैं, जो 5 फंक्शंस हैं, उनकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो यहाँ पे देखें तो x कौन से एंगल में है, तो इसका मतलब यहाँ पे है कहीं, तो जितनी हमारी टी रेशियो है वो यहाँ पे हमने कैलकुलेट करनी है। तो इस क्वाड्रेंट में हमारे पास साइन एक्स और कॉसेकेंट एक्स पॉजिटिव, बाकी 4 नेगेटिव। ठीक है, तो इस जैसे जैसे क्वेश्चन आएंगे आपको, और भी क्वेश्चन हैं, तो इन क्वेश्चन को आपने करना कैसे है। आपने 3 टी रेशो फाइंड करनी है शुरू में, साइन एक्स, कॉस एक्स और tan x, इन तीनों में से कोई आपको एक गिवन होगी। सम टाइम आपको कोसिकेंट भी गिवन हो सकता है, जरूरी नहीं है कि यही गिवन हो। कोसिकेंट अगर गिवन होगा तो आप इसे चेंज करके साइन में बदल सकते हैं, तो साइन से आप फिर कॉज निकाल सकते हैं, और साइन और कॉज जब निकल जाएगा तो आप वहाँ से टैन फाइंड कर सकते हैं। सिमिलरली अगर आपको टैन गिवन है तो आप टैन और सीकेंट स्क्वायर एक्स का आपस में रिलेशन होता है, वहाँ से आप टैन को यूज़ करके सीकेंट की वैल्यू निकाल सकते हैं, सीकेंट से आप वैल्यू निकाल सकते हैं कोस की, रेसिप्रोकल सीकेंट का कॉस। तो 3 रेशो आ गई, बाकी 3 को आप रेसिप्रोकल कर दो। तो निकालने के लिए वो कहता है 5, एक्चुअल में हमने फाइंड करनी होती है 2 ही, बाकी तो रेसिप्रोकल में आ जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए साइन एक्स आपको गिवन है, हमने साइन के बाद किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, कोस की। तो आपके पास है जी sine square x plus cos square x equal to 1, we know that, आप लिखने यहाँ पे। तो कोस स्क्वायर एक्स आप फाइंड करना चाहते हैं, तो कोस स्क्वायर एक्स आ गया 1 माइनस साइन स्क्वायर एक्स का रूट और प्लस माइनस, लेकिन यहां पे एक ही साइन आना है। अब कॉस एक्स जो है, हम एक्स कौन सी क्वाड्रेंट में बात कर रहे हैं, तो कॉस एक्स से हुआ सेकंड क्वाड्रेंट में क्या है, तो यहां पे मेरे पास क्या आएगा, नेगेटिव। पॉजिटिव कैसे आएगा, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कोसाइन जहां लिखा मैंने, और यहां पे आपने वो लिखना जरूर है कि since x lies in second quadrant therefore cos x is negative। तो वैल्यू आप यहाँ पे फाइंड कर लें, -1 माइनस साइन स्क्वायर है, तो साइन एक्स की वैल्यू आपको 3/5 और स्क्वायर है, और आप इसे सॉल्व करेंगे तो 16/25 माइनस 4/5। तो अब आपके पास देखिए बेटा साइन आ गया, कॉस आ गया, थर्ड हमने साइन आ गया, कॉस आ गया, हमने tan find कर लेना है। तो therefore tan x is equal to sine x upon cos x। Sine x की वैल्यू हमारे पास है 3/5 माइनस 4/5, 5 से 5 कैंसिल, माइनस 3/4। तो tan second में नेगेटिव ही होता है, देखो आपके पास नेगेटिव आ गया, इसका मतलब आपका क्वेश्चन ठीक है। बाकी आपने रेसिप्रोकल लेने, तो साइन का रेसिप्रोकल क्या होता है जी, तो आ गया 5 अपॉन, आपने कॉज निकाला, कॉज का रेसिप्रोकल बेटा कितना आ गया और लास्ट वन टेन है, टेन का कोट एक्स बेटा -4/3। तो this is your answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 10 देखिए, हमने इसकी वैल्यू निकालनी है कॉट ऑफ -15 पाई अपॉन 4। ठीक है, हम फार्मूला यूज करने वाले हैं कि कोट 2n pi plus x, कि 2n पाई के बाद इसकी वैल्यू रिपीट होती है। क्या मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ? देखिए 4 पाई अगर ऐड कर दूं, जो भी एंगल है ये, उसमें मैंने 4 पाई ऐड कर दिया, तो मैंने कहा कि जब हम 2n पाई ऐड करते जाएंगे, that is 2 pi add कर दो, 4 पाई ऐड कर दो, 6 पाई ऐड कर दो, 8 पाई ऐड कर दो, तो क्या उस एंगल की वैल्यू में कोई फर्क आता है? नहीं आता। तो मैंने 4 पाई ऐड कर दिया। ये बात समझ आए? तो इसे आप सॉल्व कर ले, क्या बन गया? सॉल्व करने पर कितना आ गया? और कोट पाई बाई 4 कितना होता है बेटा? 1। ठीक है जी, समझ आ गया? ठीक है।